अज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने Android फोन में हिंदी में टाइपिंग कैसे करें तो इसके लिए आप Play Store ओपन करिए और उसके बाद उपर सर्च बार पे किलिक करिए और टाइप करके सर्च करिए जीबोड उसके बाद चेक करिए अगर आपके फोन में जीबोड डाउनलोड नहीं हैं तो इसे डाउनलोड करिए वैसे जादतर फोन में जी बोड पहले से डाउनलोड होता है पर अगर आपके फोन में डाउनलोड नहीं है तो इसे डाउनलोड करिए तो यहाँ पर अब इसे डाउनलोड करने के बाद बहार आईए उसके बाद अपने फोन की सैटिंग्स ओपन करिए settings open करने के बाद नीचे scroll करिए नीचे आने के बाद additional settings आएगा तो इस पे click करिए click करने के बाद उपर languages and input आएगा इस पे click करिए उसके बाद नीचे manage keyboard आएगा इस पे click करिए उसके बाद उपर यहाँ पे इस तरीके से gboard आएगा तो अगर आपका Gboard इस तरीके से off है तो इस पे क्लिक करिए और इसे on करिए इसे on करने के बाद back आईए यहाँ पे अब current keyword आएगा इस पे क्लिक करिए current keyword पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे Gboard आएगा तो Gboard पे क्लिक करिए और इसे select करिए current keyboard में gboard select करने के बाद अब अपने फोन में जब आप keyboard open करेंगे तो इस तरीके से आएगा और keyboard में एक settings का icon आएगा ये वाला इस पे click करिए ऐसा page आएगा अब यहाँ पे उसके बाद उपर languages आएगा तो इस पे click करिए languages पे click करने के बाद नीचे add keyboard आएगा add keyboard पे click करिए उसके बाद उपर Hindi आएगा ये Hindi India इस पे click करिए और नीचे done पे click करिए Hindi add करने के बाद अब अपने फोन में चेक करिए जब आप keyboard open करेंगे तो इस तरीके से जब आप space बार पे long press करेंगे यानि कि इस पे 2-3 second click करके रखेंगे उसके बाद Hindi select करने के लिए आगा तो जब आपको Hindi में typing करनी है इस तरीके से करके Hindi पे click करिए Hindi select करने के बाद अब जो आप type करेंगे वो Hindi में type हो रहा है तो देख सकते हैं इस तरीके से और जब आपको English में typing करनी है तो इस पे long press करेंगे space bar पे और English select करिए तो वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें करेंगे